Hello friends, welcome to INDIANSTUDY. INDIANSTUDY पर आपका स्वागत है। दोस्तों, आज की इस वीडियो में मैं आप लोगों के लिए Hindi का टेस्ट लेकर के आया हूं, जो कि आपके आने वाले एग्जाम यूपीएसआई के लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। वीडियो को एंड तक जरूर देखिएगा, क्योंकि लास्ट में मैं आपसे क्वेश्चन भी पूछूंगा और उसका आंसर आपको कमेंट बॉक्स में बताना होगा। साथ ही साथ इस वीडियो की पीडीएफ डिस्क्रिप्शन में टेलीग्राम चैनल का लिंक दिया हुआ है, वहां से आप प्राप्ति कर सकते हैं। तो चलिए दोस्तों स्टार्ट करते हैं और देख लेते हैं पहला क्वेश्चन। पहला क्वेश्चन, दिए गए विकल्पों में से कौन सा शब्द जो है वो पुल्लिंग शब्द है, जल्दी बताओ। तो आपका जो सही आंसर हो जाएगा वह क्या हो जाएगा, सरोवर। देखो, जल, स्थल और भूमंडल जो भागों के जो नाम होते हैं ये हमेशा आपके पुल्लिंग में गिने जाते हैं। जैसे भारत, देश, नगर, समुद्र, द्वीप, आकाश, पाताल, घर, सरोवर, ये सभी शब्द जो हैं वो पुल्लिंग की श्रेणी में आएंगे। तीसरा ऑप्शन यहाँ पर आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। नाक का मोती अधर की कांति से बीज दाड़िम का समझकर भ्रांति से देखकर सहसा हुआ सुख मौन, यह सोचता है अनसुख यह कौन। तो उपयोग पंक्ति में कौन सा अलंकार है? तो यहाँ पर आपका सही आंसर क्या हो जाएगा, भ्रांतिमान। शब्द भी आ गया था आपका भ्रांति, तो वहां से भी आप पहचान सकते थे। तीसरा ऑप्शन करेक्ट। यहाँ पर आपको रिक्त स्थान की पूर्ति करना है सर, जल्दी बताइए। देशवासियों में परस्पर फिल इन the blanks होना देश की उन्नति के लिए अनिवार्य है, अनिवार्य शर्त है। तो क्या होना? तो देखो, देशवासियों में परस्पर सद्भाव होना देश की उन्नति के लिए अनिवार्य शर्त है। दूसरा ऑप्शन करेक्ट। दिए गए वाक्यों में से सही वाक्य का चयन आपको करना है। वीडियो को आराम से पॉज करो और बताओ कि सही वाक्य, शुद्ध वाक्य कौन सा है। क्वेश्चन नंबर फोर, तो सही आंसर हो जाएगा उसे अनुत्तीर्ण होने की आशंका है। चौथा ऑप्शन यहाँ पर आपका बिल्कुल करेक्ट है। लड़का पुस्तक पढ़ता है, वाक्य में काल पहचाने कि इस वाक्य में कौन सा काल है। तो इस वाक्य में आपका सामान्य वर्तमान काल है। क्या सर? सामान्य वर्तमान काल है। जिस रूप से क्रिया के वर्तमान काल में समान रूप से संपन्न होने का बोध हो तो वह समान वर्तमान काल होता है। चौथा ऑप्शन करेक्ट। गदहा का पर्यायवाची निम्नलिखित में से कौन सा होगा? क्वेश्चन नंबर सिक्स, गदहा शब्द का पर्यायवाची क्या होगा? तो गदहा शब्द का पर्यायवाची हो जाएगा आपका रौप्य। पहला ही ऑप्शन यहाँ पर आपका बिल्कुल क्या हो जाएगा सर, करेक्ट हो जाएगा। यम सम के तीन समानार्थी, यम शब्द के तीन समानार्थी दिए गए हैं। एक जो है वो समानार्थी नहीं है, जो यम का समानार्थी नहीं है उसी का चयन करना है। मानसौक, मानसौक जो है ये यम का समानार्थी शब्द नहीं है, ये हंस का समानार्थी शब्द है। तो पहला ही ऑप्शन करेक्ट। मुंह देखी करना, इस मुहावरे का सही अर्थ क्या है? जल्दी बताओ, मुंह देखी करना इस मुहावरे का सही अर्थ क्या है? तो आपका जो सही आंसर हो जाएगा वह क्या हो जाएगा, पश्च पक्षपात करना। तीसरा ऑप्शन यहाँ पर आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, सही कहावत पहचानिए। क्वेश्चन नंबर नाइन, जल्दी बताओ, सही कहावत को यहाँ पर आपको पहचानना है क्वेश्चन नंबर नाइन में।
अंधे के आगे रोना अपना दीदा खोना, ये बिल्कुल सही कहावत या लोकोक्ति है, पहला ही option correct. Next question start करने से पहले मैं आपको बता दूं, मैं डेली बेसिस पे अनअकैडमी पर बिल्कुल फ्री स्पेशल क्लास लेता हूं। रोज़ सुबह 10 बजे और 11 बजे दो स्पेशल क्लास होती हैं। दोनों ही क्लास में Hindi को कवर कर रहा हूं। एक क्लास आपकी Hindi की रिवीजन वाली चल रही है, दूसरा Hindi में यूपीएसआई का पूरा कोर्स को कंप्लीट करवा रहा हूँ। एक बार आकर, अब देखो बार बार बताने से क्या फ़ायदा कि मैं कैसा पढ़ा रहा हूँ, ये आप तभी जान सकेंगे सर जब आपकी एक बार क्लास में आ जाएंगे। और मैं तो आपको डायरेक्टली बोलता हूँ, क्लास समझ में ना आए क्लास को डिसलाइक करना, चले आना, कोई दिक्कत नहीं है, है ना। डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दूंगा, जैसा आपको ठीक लगे आ जाइएगा। अगर आप डिस्क्रिप्शन में दिए गए लिंक से नहीं आ पा रहे तो क्लास को आपको अनलॉक करना पड़ेगा अनअकैडमी के ऐप को डाउनलोड करके। वो कैसे करना है वो भी बता दे रहा हूँ। आप लोगों को सबसे ज़्यादा दिक्कत हो रही है मेरी स्पेशल क्लास लेने पे, जो रोज़ सुबह 11 बजे चलती है। आप जैसे ही अनअकैडमी पर अपना अकाउंट बनाएंगे तो आपके सामने ये विंडो खुल करके आएगी, तो आपको UP triple S C search करना है, यूपी ट्रिपल एस सी या स्टेट पी सी एस में आपको ये यूपी ट्रिपल एस सी देखने को मिल जाएगा। तो हमने ये देखो ये मिल गया यूपी ट्रिपल एस सी, तो हमने इसको सिलेक्ट किया। सिलेक्ट करने के बाद हमने Hindi को जो है वो सिलेक्ट कर लिया, हमको Hindi मीडियम से पढ़ना है। आगे की जो आपकी प्रोसेसिंग है वो यहाँ पर हो जाएगी और आपको यहाँ पर यूपी ट्रिपल एस सी लिख करके आ जाएगा। देखो ये लिख करके आ गया यूपी ट्रिपल एस सी। अब UP triple S C category में आपको कुछ नहीं करना, आपको जाना है ये सर्च पे और यहाँ पर आपको मेरा नाम सर्च करना है। मेरा नाम है Tariq Sarwar, T A R I Q, Tariq Sarwar, ये मेरा नाम है। तो देखो मैं आपको वहाँ पर दिख जाऊंगा, ये दिख गया मैं, ठीक है। यहाँ पर जैसे ही आप करोगे तो आपके सामने इसको आप क्लिक करोगे तो मेरी सारी क्लासेस आपके सामने आ जाएंगी, जो आगामी क्लास होंगी वो भी आ जाएंगी। देखो ये सारी क्लासेस आ गई। अभी हाल ही मैं क्लास लेकर के हटाऊँ सैंतीस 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 मिनट पहले। तो आपको मेरी क्लास देखना है, सपोज करो यही वाली क्लास देखना है, तो मैं आ, मैंने क्लिक किया। तो अब क्या करना पड़ेगा सर, आपको क्लास अनलॉक करना पड़ेगी। जैसे ही मैंने आपको क्लास में किया तो अनलॉक कोड आपको मांगा है, तो अनलॉक कोड है आपका INDIANSTUDY, जो कि हमारे चैनल का नाम है INDIANSTUDY, कहीं भी कोई भी स्पेस नहीं है ये है, और इसको हमने अनलॉक कर दिया। अब आपके सामने क्लास अनलॉक हो गई। आराम से आप क्लास का लुत्फ़ उठाइए और डेली बेसिस पे आपके पास नोटिफिकेशन भी पहुंच जाया करेगी। अब आपको समझ में अभी आ गया होगा सब कुछ, ठीक है। अब मिलते हैं, जैसे भी आपकी क्लास होगी आप उस तरीके से देख लीजिएगा, जैसा कि मैंने आपको बताया है। नेक्स्ट क्वेश्चन से आपका कि आप डूबे जग डूबा, इस मुहावरे का सही अर्थ बताइए। आप आप डूबे जग डूबा, इस मुहावरे का सही अर्थ क्या है? जो स्वयं बुरा होता है दूसरों को भी बुरा समझता है, दूसरा ऑप्शन करेक्ट। निम्न दिए गए विकल्पों में से आवाहन शब्द का विलोम शब्द क्या होगा? आवाहन शब्द का विलोम शब्द, तो आवाहन शब्द का विलोम शब्द क्या हो जाएगा सर? विसर्जन, तीसरा ऑप्शन करेक्ट। दिए गए विकल्पों में से सही का चयन कीजिए। एपीजे अब्दुल कलाम सादा जीवन फिल इन the blanks में विश्वास रखते थे। कलाम साहब का जीवन हम सभी के लिए फिल इन the blanks है। दो ऑप्शन ये हैं, दो ऑप्शन ये हैं।
एपीजे अब्दुल कलाम सादा जीवन उच्च विचार में विश्वास रखते थे, उच्च विचार आएगा यहाँ पर, और यहाँ पर आपका आएगा रखते थे कलाम साहब का जीवन हम सभी के लिए प्रेरणादायक है, तो यहाँ पर प्रेरणादायक आएगा, तो तीसरा ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लो, मुख बाल रवि सम लाल होकर ज्वाला सा बाधित हुआ, तो यहाँ पर आपका सही आंसर क्या होगा क्वेश्चन नंबर थर्टीन का? तो यहाँ पर होगा आपका रूपक अलंकार। यहाँ पर कौन सा अलंकार होगा? रूपक अलंकार, तीसरा ऑप्शन करेक्ट। अधिकारी शब्द का बहुवचन निम्नलिखित में से कौन सा होगा? अधिकारी शब्द का बहुवचन, तो अधिकारी शब्द का कल बताया था, जैसे गुरु का गुरुजन बताया था, इसलिए अधिकारी का अधिकारी वर्ग होता है। कुछ विशेष शब्द होते हैं जिनके पीछे शब्द लगाने से उनके बहुवचन हो जाते हैं। मैं सारी रात भर जागता रहा, इसमें आपको बताना है किस भाग में त्रुटि है। तो यहाँ पर आपका भर, जो दूसरा ऑप्शन जो है ये आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। Hindi व्याकरण के अनुसार वाक्य का शुद्ध शुद्ध रूप जो होगा वो होगा मैं आधी, मैं सारी रात जागता रहा। समझ रहे? मैं सारी रात जागता रहा, सारी रात भर नहीं, व्याकरण के अनुसार बना बता रहे हैं हम, सारी रात जागता रहा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने, कहते हैं कि उत्पादन में वृद्धि के फलस्वरूप वस्तुओं की कीमत में फिल इन the blanks आती है। तो वस्तुओं की कीमत में क्या आती है सर? कमी आती है। पहला ही ऑप्शन करेक्ट। दिए गए विकल्पों में से अधिकृत शब्द का विलोम शब्द क्या होगा? अधिकृत शब्द का विलोम शब्द, तो अधिकृत शब्द का विलोम शब्द होगा अनाधिकृत। तीसरा ऑप्शन करेक्ट। प्राण शब्द का बहुवचन क्या होगा? बताया था प्राण, दर्शन, हस्ताक्षर, बाल, ये शब्द हमेशा कैसे होते हैं? इन ये शब्द हमेशा बहुवचन के रूप में प्रयोग होते हैं। तो प्राण शब्द का बहुवचन भी प्राण होगा। ये भी करवा चुका हूं मैं, सब आपको करवा चुका हूं, बस एक बार आप थोड़ा सा ध्यान दो। वह श्रेष्ठ उपासक है, इस वाक्य में विशेष क्या है? अब विशेष भी बता चुका हूं। विशेष क्या होता है सर? जिसकी विशेषता बताई जाती है वो विशेष होता है। संज्ञा सर्वनाम की विशेषता बताने वाले शब्दों को विशेषण कहते हैं और विशेषण की विशेषता बताने वाले शब्दों को पराविशेषण कहते हैं। वह श्रेष्ठ पाठक है, अब इसमें किसकी विशेषता बताई जा रही है? तो आप बोलोगे सर यहाँ पर जो आपकी विशेषता बताई जा रही है, यहाँ पर आपकी किसकी? वह श्रेष्ठ उपासक है, तो उपासक की विशेषता बताई जा रही है यहाँ पर, ठीक है। तो यहाँ पर जो उपासक शब्द होगा वो एक विशेष होगा। तीसरा ऑप्शन करेक्ट। विकल्पों में वर्णित वाक्यों में से गलत वाक्य कौन सा है? क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी, गलत वाक्य आपको बताना है। तो सही आंसर हो जाएगा इस विषय पर एक भी अच्छी पुस्तकें नहीं है। चौथा ऑप्शन जो है वो आपका बिल्कुल क्या हो जाएगा? करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। इस विषय पर एक भी पुस्तक, अच्छी पुस्तक नहीं है, ना कि पुस्तकें, ठीक है, एक भी नहीं है तो, और यहाँ पर बहुवचन का प्रयोग कर रहे हैं। लता का आपको समानार्थी शब्द बताना है, तो लता का समानार्थी शब्द क्या होगा? वलरी। दूसरा ऑप्शन करेक्ट। आषाढ़ का एक दिन नाटक के रचयिता कौन है? बढ़िया क्वेश्चन है। आषाढ़ का एक दिन नाटक के रचयिता कौन है? मोहन राकेश, पहला ऑप्शन करेक्ट। विद्यार्थी शब्द का पुल्लिंग क्या होगा? विद्या विद्यात्री, ना कि विद्यार्थी, विद्यात्री शब्द का पुल्लिंग क्या होगा?
तो विद्यात्री शब्द का जो आपका पुल्लिंग होगा वह होगा विधाता, तीसरा ऑप्शन करेक्ट। विमाता बन गई आंधी भयावह, हुआ चंचल ना फिर भी श्याम घन, इस पंक्ति में प्रयुक्त अलंकार पहचानिए। अलंकार टॉपिक अभी आपका रह गया, अभी रस स्टार्ट होगा उसके बाद मैं आपको अलंकार स्टार्ट करवाऊंगा। तो सही आंसर हो जाएगा श्लेष अलंकार, पहला option correct. Next question, fill in the blanks ना देखे और दूसरों के फली फिल इन द फूलों फूली फिल इन द ब्लैंक्स, इस लोकोक्ति को पूरा करना है। तो सही आंसर क्या हो जाएगा? अपना ढेंडर ना देखे और दूसरों की फूली निहारे, तो यहाँ पर तीसरा ऑप्शन करेक्ट होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, सन 1990 में साहित्य अकादमी पुरस्कार प्राप्त शिव प्रसाद सिंह की रचना नीला चांद किस विद्या की कृति है? Hindi की कई विद्याएं होती हैं, नाटक, उपन्यास, कथा, कहानी, रिपोर्ताज, ये सभी विद्याएं होती हैं। तो जो नीला चांद है ये किस विद्या का उदाहरण है? तो सही आंसर आपका क्या हो जाएगा सर? उपन्यास, दूसरा ऑप्शन करेक्ट। सुंदर शब्द के तीन समानार्थी शब्द हैं, एक समानार्थी शब्द नहीं है, तो उसका चयन कीजिए जो सुंदर का समानार्थी शब्द नहीं है। तो सही आंसर हो जाएगा अर्क। अर्क शब्द जो है ये सुंदर का समानार्थी शब्द नहीं है। तीसरा ऑप्शन यहाँ पर आपका बिल्कुल क्या हो जाएगा? करेक्ट हो जाएगा। अर्क जो है ये सूर का समानार्थी शब्द है, ना कि सुंदर का। नई कविता का आत्मसंघर्ष के रचयिता कौन है? तो सही आंसर हो जाएगा आपका मुक्तिबोध, चौथा ऑप्शन करेक्ट। उन्हें संस्कृत और अंग्रेजी ग्रंथों के कई फिल इन द ब्लैंक्स याद हैं, तो उन्हें संस्कृत और अंग्रेजी के कई उदाहरण याद हैं, यानी कि तीसरा ऑप्शन करेक्ट। सन 1955 में साहित्य अकादमी पुरस्कार हिम तरंगिणी किसकी रचना है? तो ये माखनलाल चतुर्वेदी की रचना है सर, पहला ऑप्शन करेक्ट। साहित्य लहरी किस कवि की रचना है? बेहतरीन क्वेश्चन। तो ये साहित्य लहरी किसकी रचना है? तो ये आपकी सूरदास की रचना है सर, ठीक है। चौथा ऑप्शन यहाँ पर आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, लड़के का त्रियक बहुवचन दिए गए विकल्पों में से कौन सा होगा? लड़के का त्रियक बहुवचन क्या होगा? तो सही आंसर होगा लड़को, यानी कि दूसरा ऑप्शन यहाँ पर आपका बिल्कुल क्या हो जाएगा सर? करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। त्रियक बहु त्रियक वचन क्या होता है? जब किसी वचन में प्रत्यय जोड़ दिया जाता है तो वह त्रियक वचन बन जाता है, ठीक है, तो ध्यान रखना। नेक्स्ट क्वेश्चन से आपका, कुछ लोगों कुछ लोग बेहोश हो गए, इस पंक्ति में कौन सा विशेषण प्रयुक्त हुआ है? अब कुछ शब्द जो है वो एक विशेषण शब्द है, अब पता नहीं है भैया कितने लोग बेहोश हुए, तो ये अनिश्चित संख्यावाचक में विशेषण में आएगा, दूसरा ऑप्शन करेक्ट। रिक्त स्थान को पूर्ति करना है और भरना है, आपको बताना है। राजेश की बातों से फिल इन द ब्लैंक्स होकर संदीप ने उसे मारने की लिए तलवार खींच ली, तो फिल इन द ब्लैंक्स के स्थान पर क्या आएगा? राकेश की बातों से उत्तेजित होकर, तो उत्तेजित शब्द आएगा, चौथा ऑप्शन करेक्ट। निम्न वाक्य में से किस भाग में त्रुटि है? मध्यकालीन युग में कलाओं की बहुत उन्नति हुई। अब आपको बताना है कि इसके किस पार्ट में त्रुटि है, गलती है। तीन ही चारों ही ऑप्शंस आपके सामने यहाँ दिख रहे होंगे।
तो यहाँ पर आपके पहले ही पार्ट में गलती है, ठीक है, तो पहला ऑप्शन यहाँ पर आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। अब यहाँ पर देखो मध्यकालीन, कालीन जो है वो काल शब्द का ही क्या है, पर्यायवाची है, और युग भी आया। इस शब्द में काल और युग दोनों ही शब्द का जो प्रयोग हुआ है वो एक साथ हुआ है। तो मध्यकालीन में कलाओं की बहुत उन्नति हुई, इस तरीके से लिख लो, या मध्य युग में कलाओं की बहुत उन्नति हुई, इस तरीके से लिख लो। तो इसलिए यहाँ पहले ही पार्ट में गलती है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन से आपका कि दिए गए विकल्पों में से आपको रिक्त स्थान की पूर्ति करना है। मानसरोवर तक पहुंचना फिल इन द ब्लैंक्स है। तो इस क्वेश्चन का आंसर आप मुझे कमेंट बॉक्स में बताएंगे। तो दोस्तों ये थे आपके 40 Hindi के इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस जो कि मैंने आज के इस वीडियो में आपको कवर करवा दिए। वीडियो कैसी लगी तो कमेंट बॉक्स में बता दोगे, मुझे पता चल जाएगा, और लाइक देख करके मैं समझ जाता हूं कि आप लोगों को वीडियो कैसी लगी। तो दोस्तों फिलहाल की वीडियो में सिर्फ इतना ही। अगर आपको वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ दोस्तों वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और साथ ही साथ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें, क्योंकि मैं रोजाना इसी तरह के वीडियोज़ आप लोगों के लिए लाता रहता हूँ। नमस्कार दोस्तों, जय हिंद, जय भारत।